Ma'am, I promise you, my best men will be on the job.
I have a request. मैं इंडिया से एक ऑफिसर भेजना चाहती हूँ जो इस केस में आपकी मदद करेगा।
I don't think that is necessary.
Don't worry about that. उसके काम करने का तरीका सबसे अलग है।
क्यों बन रहा है हॉलीवुड क्लासिक का रीमेक?
He'll be there by lunch.
क्या Indian Rambo की भी बनेगी फ्रेंचाइजी? कौन सी एक्ट्रेस आएगी टाइगर के साथ? हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित नारवारा और आपका स्वागत है Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। जब आपने सुना होगा कि tiger shroff एक नए अवतार में यानी Rambo के अवतार में नजर आने वाले हैं, तब आपके मन में ये सवाल जरूर आया होगा कि आखिर Rambo है कौन। और अगर आप हॉलीवुड फिल्में नहीं देखते या सिर्फ डी सी और मार्वल ही देखते होंगे तो आपको नहीं पता होगा कि Rambo एक हॉलीवुड क्लासी मूवी फ्रेंचाइजी है जिसमें चार पार्ट्स हैं और इस फिल्म के लीड रोल में सिल्वेस्टर स्टैलोन नजर आए थे, जिन्होंने इस फिल्म को लिखने में भी पार्ट लिया था। और ये फिल्म डेविड मॉरेल की सेम नेम नॉवल पर बेस्ड थी। अब हम आपको इस फिल्म के रीमेक के बनने के पीछे के रीजन को बताते हैं, जिसमें सबसे पहला रीजन ये है कि इस फिल्म का एक्शन, ये फिल्म नाइनटीन एटी टू में आई थी, लेकिन ऐसी एक्शन फिल्म आज तक बॉलीवुड में नहीं बनाई गई है। इसके बाद आती है फिल्म की कहानी, जो एक फेमस आर्मी मैन की कहानी होती है जिसे गलत तरीके से झूठे इल्जाम में फंसाया जाता है। और हमें इस फिल्म में यूकस सर्वाइवल देखते हैं कि वो पुलिस से कैसे बचता है और उसके बाद की वजह है सिल्वेस्टर स्टैलोन की दमदार एक्टिंग, उनका एक्शन और उनकी एक रेकलेस पर्सन का एक किरदार जिस तरह से उन्होंने प्ले किया है सब बेस्ट था। और अगर आप Rambo देखेंगे या आपने देखी होगी तो आप ये जरूर मानेंगे कि इस फिल्म के लिए tiger shroff से बेहतर कोई नहीं हो सकता। और लास्ट रीजन है इस फिल्म की पॉपुलैरिटी। ये फिल्म अमेरिका में काफी हिट रही थी और जब दो हज़ार उन्नीस में इस फिल्म का लास्ट पार्ट आया था तब इतने सालों बाद भी इस फिल्म को इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। अब इतनी अच्छी फिल्म का रीमेक तो बनना ही चाहिए ना। और अब जब इंडियन Rambo बन रही है तो सोचने वाली बात यह है कि क्या इस फिल्म के भी चार पार्ट्स होंगे। पहला पार्ट तो फर्स्ट ब्लड पर ही बेस्ड होने वाला है, तो ऐसा कहा जा सकता है कि फिल्म की रिलीज के बाद अगर फिल्म को अच्छी पॉपुलैरिटी मिली और अगर ये फिल्म लोगों को पसंद आती है और हिट साबित रहती है तो इस फिल्म को जरूर आगे बढ़ाया जाएगा और हमें चार पार्ट्स जरूर देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि फिल्म में क्या कोई लीडिंग एक्टर होगी। वैसे तो इस फिल्म की कहानी में किसी भी एक्ट्रेस का कोई रोल नहीं था, लेकिन इस कहानी को वैसे का वैसे तो बनाया नहीं जाएगा, इसमें कई सारे चेंजेस किए जाएंगे और इस फिल्म को इंडिया के हिसाब से बनाया जाएगा। इसलिए ऐसा पॉसिबल है कि इस फिल्म में छोटा ही सही मगर किसी हीरोइन का रोल होगा, क्योंकि अगर फिल्म में एक्ट्रेस नहीं होगी तो मजा भी नहीं आएगा। और टाइगर के साथ ऐसी फिल्म में तो दिशा पटानी का ही आना बनता है और इन दोनों की जोड़ी को काफी पसंद भी किया जाता है, इसलिए इस बार भी ये दोनों लव बर्ड्स ही इस फिल्म में नजर आने वाले हैं। क्या आपने Rambo फर्स्ट ब्लड देखी है?
ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, अगर आप भी सिनेमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए जॉब लिंक पर क्लिक कीजिए और इस अपॉर्चुनिटी का भरपूर फ़ायदा उठाइए। उम्मीद है आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसी ही वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल Bollygrad Studioz को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।